हेलो और विल्कम टू माई चैनल इस इस मदुवितास जंशन आप लोग कैसे हैं ब्यूटीज ओके आज मैं आप लोग के साथ शेयर करूँ एक वेट लॉस ब्रेकफस्ट कह सकते हैं वेट लॉस स्मूधी बोल सकते हैं हम लोग ब्रेकफस्ट में बहुत कुछ जंक खा लेते ह हैं तो उसके लिए वेट लॉस के लिए क्या बहुत जण यह सोचते हैं कि आप स्टरविंग करें कि आप खाना ही छोड़ें लेकिन यह सही नहीं है ठीक है ना उससे आपका वेट और भी बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है तो मैं प्रोटीन भी हम लोग के बॉड़ी में इ बहुत ज़ल भी इसको नहीं जानता है और यह बहुत ही बेनिफिशल है फॉर और है यह आप लोग के लिए बहुत जो हम लोग कर दो तक फुल भी रखता है तो दन लेट स्टाट चलिए फिर शुरू करते हैं सबसे पहले मैंने लेली ओट्स उसको पहले दस में पहले में रखा था कभी ओच ऐसे नहीं खाएगा उसको रोस्ट कर लीजिएगा ड्राइब नहीं तो भीगों के रखे खाएगा नहीं तो कॉंस्टिपिशन होता है फिर मैं बनाना ली हूँ उसके बाद में चौको पाउडर आप सारी कोको पाउडर ली हूं मैं अन्स्वीटन कोको देन मैं थोड़ा सा चौको चिप ली हूँ और मैं सिनमन स्टिक्स ली हूँ वो वेट लॉस के लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिशिल होते है देन मैं सब चीजों को ग्राइंडर में डालके उसमें एक ग्लास पानी डालके मैं अच्छे से ग्राइंड कर दूँ ओके मेले साथ तो ऐसा हमें चाहिए होता है टेंटर है दो फाइनल प्रोड़क्त इस वेड़ी और इस लोक सो यम्मी यह जितना अच्छा देखने में हुआ है ना उससे भी ज्यादा अच्छा यह पीने में है गानिश के लिए मैंने उपर से एक दो आमंद कातके दे दी आप ल आप लोग मेरी बनाना स्मूदी जो रेसिपी है चौको बनाना स्मूदी वह आप लोग का अच्छा लगा होगा और यहां पे बहुत जन चौकलिक अगर मन नहीं चाहे तो वह आद नहीं कर सकते लेकिन मैं जो पोको पाउडर यूस की हूँ वह टोटली अंस्मीटन है तो इससे आपका वेट गेन करने का कोई पॉसिबल ही नहीं है चौकुची में हाँ हाँ बोल सकते उसमें थोड़ा सा कैलोरी हो सकता है लेकिन टेस्ट के लिए थोड़ा बहुत कोई इशू नहीं है अगर हम लोग इसको रेगूलर्ली इंटेक करे जंक ऐसे कोई करें इन केजी में हम लोको वेट लॉस होगा ऑके अगर आप लोग मेरी आजकी वीडियो अथा लगा तो फिर देन लाइक शेर और सबस्क्राइब कीजिएगा ऑके बाए-बाए